डिफेंस के अंदर चाहे वो भारतीय सेना है, बीएसएफ है, सीआरपीएफ है, पैरामिलिट्री या पुलिस की बात करें, जितने भी हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, उनमें भी Heart Attack के कॉमन केसेस।
फौजी हमारे हैं, फौजी भाई साहब हमारे, वो सबसे फिट है, मतलब हमारी सबसे फिट कौम अगर कोई है इस देश में वो फौजी हैं, फौज हैं।
तो वो फौज है, बिल्कुल।
वो 10 किलोमीटर भाग जाएंगे, 20 किलोमीटर भी भाग लेंगे, they are fit.
यस।
देखो उनके केसेस में जो Heart Attack की प्रेवलेंस या दिल के दौरे जो उसमें पड़ रहे हैं, सबसे इंपॉर्टेंट कॉज है स्मोकिंग। स्मोकिंग जो है, जिसकी वजह से जो मैक्सिमम पेशेंट हमें मिलते हैं वो स्मोकिंग की वजह से होते हैं, बेल्ट फोर्सेस में भी। सेकेंड रीज़न होता है स्ट्रेस। सबसे ज़्यादा इमोशनली डिप्राइव्ड होते हैं, फैमिली से दूर होते हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड होते हैं और वर्किंग मेंटली बहुत है।
मेंटली मतलब उनको ज़्यादा प्रेशराइज, मतलब प्रेशर होते हैं।
बेसिकली जब आपके शरीर में मेंटल प्रेशर बढ़ता है तो शरीर में एक हार्मोन बढ़ता है, उसको बोलते हैं एड्रीनालिन, जिसकी वजह से आपकी धड़कन जो है वो तेज़ होती है, हार्ट जोर जोर से पंप करना शुरू हो जाता है।
यस।
जैसे मैंने आपको बताया, जब वही डिमांड और सप्लाई की बात है, आप इतना ज़्यादा सोच लेते हो, देखो चाहे स्ट्रेस है, स्ट्रेस फिजिकल हो भागने वाला या मेंटल हो, है ना, दोनों स्ट्रेस स्ट्रेस है, उससे धड़कन बढ़ती है।
स्ट्रेस स्ट्रेस है।
धड़कन इसलिए बढ़ती है क्योंकि एड्रेनलिन हार्मोन बढ़ता है। हार्ट पे वो इतना ज़्यादा इफेक्ट करता है, हार्ट इतनी जोर जोर से पंप करता है कि डिमांड सप्लाई में मिसमैच हो जाता है, जिसकी वजह से उन लोगों में Heart Attack हो जाता है। तो first is smoking, second is stress. Stress दोनों फिजिकल भी और इमोशनल या मेंटल स्ट्रेस भी।
इमोशन
इस वजह से बेल्ट फोर्सेस में इतना ही फिटनेस होने के बाद भी हम लोग देखते हैं कि इन लोगों में Heart Attack होते हैं। और जैसे हमने बात की वो टेबलेट्स जो हैं, मैं फिर से बार बार बोलूँगा, एस्पिरिन, क्लोपिडोग्रेल, एटोरवास्टैटिन आपके पास उसी टाइम होनी चाहिए और उसी टाइम खा के उसी वक्त तुरंत आपको वहां से निकलना है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बोला,
क्योंकि आर्मी में सर एमआई रूम्स होते हैं, कुछ सुविधाएं सारी आर्मी की होती है, मतलब कैथ लैब नहीं है, बिल्कुल।
बिल्कुल होते हैं, होते, लेकिन वहां पे कैथ लैब नहीं है सर, जैसे नहीं है, जो जहां पे आप ऐसे मरीज को बचा सकते हो। देखो कैथ लैब मशीन 2 से 3 करोड़ रुपए की मशीन है, हर जगह वो अवेलेबल नहीं हो सकती, उसके लिए साथ में आईसीयू चाहिए, डॉक्टर चाहिए जो उसके लिए ट्रेंड है, बिल्कुल, तो वो हर जगह है नहीं।
तो हर मतलब कि वो नहीं है, कॉमन नहीं हो सकती वो। डॉक्टर एक्सपर्ट्स वो सब ट्रेंड, ओके।
जैसे मैंने आपको बोला नियरेस्ट जम्मू में है, तो जैसे ही ऐसा कोई एपिसोड होता है दवाई लेके आपको तुरंत जम्मू भागना है।